Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर रिकॉर्ड तोड़ डाला, दूर दूर तक कोई नहीं है अब। अब ये अकेला बिल्कुल आसमान पे, बाकी दूर दूर तक कोई नहीं है। लेकिन जबरदस्त तेजी, कारण क्या था? न्यूज थी, टेक्निकल थे, सारी चीजें थी। चलिए बात करते हैं इसके बारे में डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis सीखने के लिए जल्दी से ज्वाइन कीजिए membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, क्योंकि यहाँ पे जब आप चीजें देखोगे तब आपको पता लगेगा कि इतनी बेहतरीन इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। और उसके अलावा और technical analysis के बेस पे देखिए छत्तीस रुपए, छत्तीस रुपए का शेयर भागने वाला है, रेडी है शॉर्ट टर्म के लिए। कल की शाम का वीडियो था और आज देख सकते हो कितनी तेजी से भागा। ये सारी चीजें मुमकिन है technical analysis के थ्रू। तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए membership. और भी डिटेल आपको देखनी है तो देखिए कल की डेट में भी हमने रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए मेंबर्स को यहाँ पे दिखाया था। उसके अलावा कोल इंडिया ऑल, ऑल बहुत सारी चीजें थी, लेकिन आज की डेट में फिर से रिलायंस इंडस्ट्रीज हमारे ट्रैप में आया, पकड़ में आया और अच्छा खासा प्रॉफिट मुनाफा सौ रुपये पर शेयर का इंट्राडे में ही देके चला गया। जरा सोचिए। उसके अलावा गोदरेज प्रॉपर्टीज, एसीसी, डीएलएफ और मैं कहूंगा यहाँ पे अच्छी खासी यहाँ पे जो है earning, India bull housing finance ने 20% का इंट्राडे गेन। और क्या चाहिए देखिए, सोचिए इंट्राडे में इतना जंप दे देती है। technical analysis इंपॉर्टेंट है, इसीलिए कह रहे हैं भाई जल्दी से ज्वाइन कीजिए membership ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब मैं लेके जा रहा हूं रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरफ से। रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरफ रिकॉर्ड तोड़ डाला। कौन सा रिकॉर्ड? देखिए 12 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन आज की डेट में बहुत ही खतरनाक। आज की डेट में ये 1800 के लेवल के बिल्कुल पास गया, ये मान के चलिए, और वहां से थोड़ा नीचे आया है, लेकिन इतना बड़ा अब दूर दूर तक कोई नहीं है। जनरली आपने देखा होगा टीसीएस इसके बहुत पास रहा करता था, लेकिन ये जियो की, जियो की वजह से जियो की मेहरबानी हुई जो, जो रिलायंस को भगाए जा रही है, भगाए जा रही है, और आज 12 लाख करोड़ के पास पहुंचा दिया है मार्केट कैपिटलाइजेशन। सेकंड नंबर पे टीसीएस है, 8 लाख करोड़ से कम है। थर्ड नंबर पे एचडीएफसी बैंक है, 6 लाख करोड़ से कम है। जरा सोचिए, कोई है ही नहीं पास पास तक। रिलायंस बेताज बादशाह बन चुका है इंडिया की शेयर मार्केट का, ये देखिए। और आज की डेट में जो हुआ वो तो हुआ ही हुआ, लेकिन खबर क्या थी ऐसी? आज खबर जो थी भाई डेट फ्री। आज देखिए इसके अलावा जो रिलायंस के राइट्स इशू है वो भी अपर सर्किट हिट की है, लेकिन जब रिलायंस ने कहा कि भैया हम Net Debt-Free हो गए, अब आप कहोगे Net Debt-Free हो गए मतलब कंपनी ने न्यूज आई कि Net Debt-Free हो गए, कि हमारा जो नेट डेट था वो जीरो हो गया और इतना पैसा हमारे पास आ गया, तो रिलायंस ऐसा उछला, ऐसा उछला कि भागते रहा। अब देखिए कंपनी ने जो कहा था उसको ध्यान से देखें, यहाँ पे जबरदस्त तरीके से सबसे पहले तो पैसा आए जा रहा है और इसके अकाउंट में अब तक जो इन्वेस्टमेंट आ चुकी है 1,15,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट आ चुकी है Jio Platforms के लिए, वो आपको सबको पता ही है। उसके अलावा अगर आप देखोगे यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज का हर तरीके से शेयर में जंप आ रहा है, इन्वेस्टर की वेल्थ बढ़ रही है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात थी डेट की, वो उधार कम किया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने।
अब देखिए एक लाख पंद्रह हजार करोड़ तो आगे इन्वेस्टमेंट से, फिफ्टी थ्री थाउजेंड करोड़ किससे आगे, और राइट्स इशू से। तो यहाँ इन दोनों के तरीके से जो पैसे आए, जो कंपनी के ऊपर नेट डेट था एक लाख इकसठ हजार करोड़ का, इन दोनों को जोड़ोगे तो ये कहीं ज्यादा है इससे। अब आप कहोगे हाँ भाई, और मार्च इकतीस दो हज़ार बीस तक का टारगेट, जो एज ऑफ मैं कहूँगा मार्च इकतीस दो हज़ार बीस का डेट, ये नेट डेट था, ये टोटल मैं कहूँगा नेट डेट जो कंपनी कह रही है, लेकिन यहाँ पे वो कह रहे हैं भाई हमने टारगेट रखा था दो हज़ार इक्कीस का, मार्च दो हज़ार इक्कीस का टारगेट रखा था, वो हमारा अचीव हो चुका है अभी से। तो कंपनी पे डेट का कितना जोर रहता है जरा सोचिए। एक बार कंपनी ने कह दिया कि हमारा उधार खत्म हो गया तो कैसे भागा शेयर खतरनाक तरीके से, जबरदस्त तरीके से। लेकिन भाई बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज रिलायंस में मिली है, इंट्राडे में भी, वीकली वाली भी, मंथली वाली भी, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटीज। जरा देखिए प्रॉफिट ग्रोथ दस परसेंट, सेल्स ग्रोथ सत्ताईस परसेंट के आसपास है। अब देखिए अब शेयर में किस तरीके से सिचुएशन बनी है, टेक्निकली देखेंगे इसको, टेक्निकली देखेंगे मंथली बेसिस पे। मंथली को देखिए बिल्कुल नीचे गिरा था, नीचे गिरने के बाद मजबूती, देखिए नीचे गिरने में कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, जब नीचे गिरता है तो पेन की सिचुएशन रहती है, लेकिन हाँ उसका थोड़ा सा पॉजिटिविटी देखने को मिले। जैसे ही स्टॉक में पॉजिटिविटी, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जब टाइम पे आपने देखा होगा भाई जब ये आठ सौ के लेवल था, ऑलमोस्ट एट एटी के लेवल था, उस टाइम पे पेन की सिचुएशन थी, खरीदने का जायज टाइम नहीं था। लेकिन यहाँ पे जब तेजी से भागा एक वीक में, अगले वीक में जब ये रेस्ट पीरियड आया, हाँ ये ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट ग्यारह पैंतीस का काफी इंपॉर्टेंट था, इसके ऊपर कई बार हमने वीडियोस क्रिएट करी। हाँ भाई ये ब्रेकआउट काफी इंपॉर्टेंट है, और with a stop loss of दस बीस का देख सकते हो आप इसको पुरानी वीडियोस में। उसके बाद फिर से तेजी आई, फिर ये दूसरा ब्रेकआउट, ये बारह पैंतीस का और, और भी बढ़िया ब्रेकआउट था, और इसका स्टॉप लॉस आपके पास था ग्यारह चालीस, ग्यारह पचास के आसपास का, बहुत ही जबरदस्त। देखिए ये दो ब्रेकआउट, उसके बाद तीसरा ब्रेकआउट फिर से आया वीकली वाला। देखिए वीकली ब्रेकआउट, इसीलिए हम कहते हैं कि ये वेल्थ जनरेटर होते हैं। जरा देखिए ये ब्रेकआउट काफी इंपॉर्टेंट था जो कि ऑलमोस्ट चौदह नब्बे के आसपास था, लेकिन वहां पे आपने देखा यहाँ पे किस तरीके से जब हम मूविंग एवरेजेस की बात करते हैं तो किस तरीके से वीकली की मूविंग एवरेज क्रॉस हुई, that is a big positive. But हमको क्या चाहिए, शेयर पानी पीने आएगा, और ये पानी पीने आया, देखिए रेस्ट के लिए आया। और आप देखिए यहाँ पे गिरावट के टाइम पे एंट्री का मौका नहीं, जब ये रिजॉल्व हुआ वीकली ब्रेकआउट ऑलमोस्ट चौदह सौ अस्सी, ये एंट्री का पॉइंट था। अगला एंट्री का पॉइंट ये देखिए फिर से वीकली ब्रेकआउट के लिए तैयार हुआ, और ये देख सकते हो आप किस तरीके से वीकली ब्रेकआउट हुआ सक्सेसफुल, और सीधे अठारह सौ के आसपास पहुंच गया, बहुत ही जबरदस्त। लेकिन अब फिर से वेटिंग टाइम आएगा। अब आप कहोगे फिर से ये वीक खत्म हो चुका है, अब मुझे लगता है कि हाँ एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट है। वो करेक्शन छोटी भी हो सकती है, बड़ी भी हो सकती है, लेकिन एंट्री जब technical analysis के बेसिस पे आप चलते हो तो हमेशा आपको यहाँ पे जो एंट्री होती है वो करेक्शन रिजोल्यूशन के बाद मिलती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, मैं मेंबर्स जो अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे इस वीडियो को देख लीजिए, जो आपको मैं हमेशा कहता हूँ कि वीकली ब्रेकआउट्स पे फोकस कीजिए, मंथली ब्रेकआउट्स पे फोकस कीजिए, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। इनसे पैसा ही नहीं कमाया जाता, इनसे वेल्थ कमाई जाती है। और आप देख सकते हो यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज ने आपको चार-चार एग्जाम्पल साथ में दिए हैं। और करेक्शन रिजोल्यूशन, इसको आप छोटे टाइम फ्रेम में देखोगे आपको और क्लियर पिक्चर सामने आएगी। देखिए छोटे टाइम फ्रेम यानी कि वीकली का छोटा टाइम फ्रेम आप डेली में देखिए, डेली में ये सिचुएशन आपको देख के किस तरीके से दिख रही है।
जस्ट करेक्शन है, एक फ्लैट करेक्शन है, उसके बाद फिर से देखिए करेक्शन है, करेक्शन रिजोल्यूशन आपको जल्दी भी पता चलता है और आप फुल कंप्लीट रिजोल्यूशन पे भी एंटर कर सकते हो। उसके बाद देखिए कहां तक गया। फिर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब ये 1620 के आसपास तक गया और इससे के बाद भी मैंने यहाँ पे वीडियो क्रिएट किया था कि हाँ भाई यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी दिख रही है, क्योंकि मुझे रेंज हल्की सी कॉन्ट्रैक्ट होती हुई दिख रही है। That is a big positive sign. देखिए ये देखिए रेंज कॉन्ट्रैक्ट, और ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे फ्राइडे लास्ट वीक का जो हल्का सा स्लिप प्राइस नीचे हुआ था, लेकिन उसके बाद जो तेजी आई वो काफी इंपॉर्टेंट। उसके बाद ये ब्रेकआउट, ये ब्रेकआउट काफी खतरनाक ब्रेकआउट मैं इसको कहूंगा, जो कि हमें देखने को मिला है ऑलमोस्ट 16 जून, 17 जून, 17 जून के आसपास से। देखिए बहुत ही जबरदस्त ब्रेकआउट, और इसने आपको दिया कमा के डेढ़ सौ रुपए से ऊपर पर शेयर का। लेकिन आज की डेट में सौ रुपये पर शेयर की कमाई होगी तो और क्या चाहिए। देखिए technical analysis इसीलिए इंपॉर्टेंट है। इसको आप कहते हो जब ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल होते हैं रेंज कॉन्ट्रैक्शन, कोई इसको क्या कहेगा, कप एंड हैंडल पैटर्न भी कहते हैं। बहुत सारे लोग इसको कप एंड हैंडल, कप बनता है और ये हैंडल बना और कभी भी भाग सकता है, लेकिन हम इसको कहते हैं धीरे धीरे ये रेंज कॉन्ट्रैक्ट हो रही है और भाग सकता है कभी भी, और वही हुआ। और ब्रेकआउट के नीचे पुल बैक की बात होती है कि अच्छे ब्रेकआउट पे पुल बैक आपको दिखे तो बहुत ही बढ़िया है। अब जरा ध्यान दें इस ब्रेकआउट को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ब्रेकआउट के नियर पुल बैक ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। ब्रेकआउट के near pull back that is a big, क्योंकि अलग अलग सिग्नल होते हैं लोगों के खरीदारी के। ये देखिए ये पुल बैक हुआ है जो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है और सक्सेसफुल ब्रेकआउट के लिए। और इस पुल बैक के रिजोल्यूशन के बाद फिर से आपको एंट्री का मौका और कहां तक ये गया। ये लर्निंग है, ये नहीं मत सोचिए कि मेरा रिलायंस इंडस्ट्री छूट गया, अगर आपसे छूट गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अब तो प्रॉफिट बुकिंग भी स्टार्ट हो जाएगी ऊपर। लेकिन अगली बार के लिए आपको बहुत सारे शेयर में इस तरीके से सिचुएशन दिखेगी जो सक्सेसफुल ब्रेकआउट है वो पुल बैक और साथ के साथ कंसोलिडेशन नियर ब्रेकआउट और पुल बैक, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये दोनों है, इसको ध्यान रखना है। अब जरा ध्यान दीजिए, देखिए डेली पे वीकली जो क्रॉस था ट्वेंटी फिफ्टी का ऑलरेडी था और जस्ट ट्वेंटी के आसपास इसने सपोर्ट लिया एक बार दो बार और भागते गया। लेकिन आवरली की सिचुएशन देखिए किस तरीके से थी। आवरली की सिचुएशन आप देख पा रहे हो, जब ये 1620 के आसपास से नीचे गया, आवरली बियरिश क्रॉस बनाने को ही था लेकिन बना नहीं, वापस आ गया। देखिए हल्का टच किया, टच करने के बाद वापस आ गया, that is a big positive. Price खाली स्लिप हुआ, प्राइस स्लिप होने के बाद 20 के पास देखिए सपोर्ट ले रहा और इसका मतलब बड़ा धमाका होने वाला है। देखिए और इंट्राडे की बात करते हैं तो कल की डेट में अगर आपने वीडियोस देखे होंगे पुराने वाले, देखिए इंट्राडे में कल की डेट में भी बढ़िया अपॉर्चुनिटीज मेंबर्स के साथ ऑलरेडी शेयर कर दी गई थी और आज की डेट की भी 11 बजे वीडियो शेयर जो है ये रिलायंस इंडस्ट्रीज का मौका आ गया करके शेयर कर दिया गया था। देखिए ये technical analysis के जो हमारे लेवल टू के मेंबर्स हैं उनको ऑलरेडी हम ये शेयर कर देते हैं कि हाँ भाई मौका आ गया और बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे अर्निंग भी करी है और अच्छी खासी। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए रिलायंस का लायंस अटैक ट्रेड किया इन प्रॉफिट, क्योंकि ये डिटेल ऑलरेडी शेयर कर दी थी 11 बजे के आसपास इसको शेयर कर दिया गया था, तो आप देख सकते हो बढ़िया। और यहाँ पे हमने रिप्लाई किया same here I also traded Reliance and Godrej Properties, देख सकते हो आप। एक वीडियो हो जाए, वीडियो देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज के ऊपर भी हो गया और आज की जितनी ट्रेडिंग है। और देखिए इंडिया बुल नहीं देखा किसी ने, लगता है सबसे बॉटम पर वही था, लेकिन तीस परसेंट जंप पे देखिए सुबह दस ग्यारह बजे आपको जो डाटा जाता है तो देखिए कितना important, India Bull housing finance जबरदस्त। चलिए ये अपडेट थी यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्रीज का नेट डेट Debt free हो चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात थी। और मुझे लगता है कि यहाँ पे technical analysis काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई भी शेयर हो, कितना भी अच्छा शेयर क्यों ना हो, technical analysis आपके रिस्क को भी मैनेज करता है, आपको प्रॉपर एंट्री एग्जिट की प्लानिंग भी देता है। और वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, और आपको technical analysis की सीरीज ज्वाइन करनी है तो ज्वाइन बटन पर क्लिक कीजिए। और thank you, thank you for watching the video.